उत्तर प्रिदेश के भदोहीजनपत में आस्था के प्रिति किस्थलों में बरजीकला ग्रामसभा इन दिनों पूरे जिले में चर्जा का विसेव बना हुआ है। पंद्रह मैं से लगा प्रूसोतम माह में गंगाटट पर भोले बाबा के दर्वार में ग्रामड़ों द्वारा अखड हरीकिरतन किया जा रहा है। बरजीकला के निवासियों सहीट छेत्रेश सिभ भक्तों का कहना है कि नर्मदेजवर सिवलिंग में अपार सकती है। बोले बाबा ग्रामसभा के लोगों का हमेशा कल्यान करते हैं। गंगाटट पर होने के कारण भोर के पाच बजे से हिसर धालों का मंदिर पर चल अभी से शुरू हो जाता है। ग्रामसभा के निवासी पंडित महेश भारदो आज बताते हैं कि भोले बाबा की अपार महिमा है। भोले बाबा के मंदिर के पीछे करीब 500 मीटर दूरी पर गंगा के किनारे जल का इस्त्रोथ निकल रहा है। जबकि मंदिर के अगल वगल करीब 2-3 किलो मीटर के एर्द गिर्द कोई फी तलाव या नहेड आदी नहीं है। फिर यह जल का इस्त्रोथ कहां से निकल रहा है। और गंगा मैया का पानी निकल रहा जल इस्त्रोथ से करीब 5-6 फोट नीचे बह रही है। और मंदिर में इस थापित सिवलिंग पर हमेशा जल नहीं गिरता है। फिर यह अद्भुत चमतकार कहां से हो रहा है। ग्रामीडी से भोले वाबा का चमतकार मानते हैं। बरजी कला निवासी भक्त कम्रा संकर उपाध्याए बतीर्थ राज ने ABPS नियूस चैनल को बताया कि भोले वाबा के दर्वार में भक्तों की हर मुराद पूरी होती है। प्रिधान संके राष्टियोपाध्याच्य सिभू सरुपाध्याए उर्फ गोपाल लगभग 20 बर्स से सावन में प्रितेक सोंबार को रूद्रविशेक करते चले आ रहे हैं। भोले वाबा ग्रामीडों के हर संकट में खड़े रहते हैं। ग्रामीडों का कहना है कि जब भी ग्रामसभा में किसी लड़के की वराज जाती है तो सर्वपिर्थम पाजा भोले नात के दरवार में ही बसता है। एक माहा तक चलने वाला इस धर्म की नगरी में रात दिन भक्तों का बताता लगा हुआ है। सावन माहा में तो सुभा से साम तक भक्तों द्वारा जलविसेख से भोले बाबा के दरवार में हाजरी लगाते हुए जयकारे लगाते हैं। घंटा घडियाल से मंदिर गुंजता रहता है। एक माहा तक चलने वाला इस माहा परमु में भक्तो द्वारा भोले बाबा के मंदिर में पहुचकर हरी कीर्दन मेयावत से भाग लेते हैं।